हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे एंड स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों, जैसा कि मैंने वादा किया था आपके साथ कि जब budget जारी हो जाएगा राजस्थान सरकार का तो मैं आपके लिए budget की एनालिसिस वीडियो लेकर के आऊँगा, तो वो मैं यहाँ पे लेकर के आ चुका हूँ। budget में क्या कुछ पास हुआ है उसके बारे में अपने ब्रीफली जानेंगे, लेकिन ज़्यादा अपने जो फोकस करेंगे वो करेंगे भर्तियों के ऊपर कि भर्तियों के मुकाबले में यहाँ पे क्या कुछ कहा गया है, ठीक है, उसके बारे में अपने एनालिसिस करेंगे। और आपके ना कुछ डाउट्स हैं वो मैं आपको क्लियर करूंगा इस वीडियो के अंदर। I hope आपने मतलब budget तो आपने पढ़ ही लिया होगा, ठीक है, budget की काफ़ी वीडियोस भी देख ली होगी, लेकिन इस वीडियो में आपको कुछ अलग ही डाउट जो मैं क्लियर करके जाऊंगा वो आपको शायद ही किए होंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। छोटी सी वीडियो है, ध्यान से देखना यार, ठीक है, क्योंकि भर्ती परीक्षाओं से रिलेटेड वीडियो है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो rajasthan budget के अंदर जैसा कि मुख्यमंत्री जी ने कहा था, जो vacancies हैं उनके ऊपर फोकस किया गया, ठीक है, vacancies के ऊपर फोकस किया गया। budget के अंदर इस बात पर भी जोर दिया गया कि हमें एक भर्ती का टारगेट लेकर के चलना है और उस भर्ती के टारगेट को हमें अचीव करना है। अचीव यानी कि मतलब ये है कि जितनी भर्ती है, जितने पदों पर है, वो उतने पदों पर मुकम्मल रूप से हो जानी चाहिए, बिना कोई रुकावट के, बिना कोई पेपर लीक के, बिना कोई नकल के, बिना कोई डमी अभ्यर्थी के, बिना कोई अदर इशू के, ठीक है। इस बात पे काफ़ी जोर दिया गया क्योंकि इसमें गवर्नमेंट की रेपुटेशन भी ख़राब होती है कि इस गवर्नमेंट के शासन के अंदर इतने पेपर ये ख़राब हुए थे, ठीक है। इसके अंदर काफ़ी सारे पॉइंट्स डिस्कस किए गए थे, जैसे कि नई भर्तियां, न्यू vacancies को लेकर के, ठीक है, जो पेंडिंग vacancies हैं, पेंडिंग रिजल्ट्स हैं उनको लेकर के, और एक टारगेट नंबर लगाया गया है भर्तियों को लेकर के। टारगेट नंबर क्या वो मैं आपको दिखा देता हूं। वो ये कि राजस्थान में 4 लाख इन्होंने भर्तियां करवानी है। अब क्या ये 4 लाख भर्तियां अभी अभी करवानी है, इसी साल में करवानी है? नहीं, तो वो मैं आपको बता देता हूं। इनके आगामी कार्यकाल के अंदर इन्होंने टारगेट लिया है budget के अंदर कि जो आगामी कार्यकाल है उसके अंदर हमें कितनी भर्तियां करानी है, ठीक है, 4 लाख भर्तियां करवानी है। 4 लाख भर्तियां अब एक साल में तो संभव है नहीं, तो ये आगामी कार्यकाल जितना भी मुख्यमंत्री सरकार रहेगी उसका टारगेट है कि हमें 4 लाख भर्तियां करवानी है। मेन आप कह सकते हो आगामी 3 से 4 सालों के अंदर इन्होंने 4 लाख भर्तियां करवानी है। और अगर हम बात करें इसी साल की, इसी साल की बात करें मतलब 2024 की ही बात करें तो 2024 के अंदर इन्होंने budget में टारगेट लिया है 1 लाख भर्तियों का। कितना दोस्तों? 1 लाख भर्तियों का इन्होंने टारगेट लिया है कि 2024 दिसंबर तक, 2024 दिसंबर तक जो भर्तियां हैं वो 1 लाख भर्तियां हो जानी चाहिए राजस्थान गवर्नमेंट के अंदर।
ठीक है, जिसमें से कुछ भर्तियां patwar की होगी, कुछ भर्तियां वन विभाग की भी होंगी, कुछ भर्तियां Rajasthan police की भी होंगी, कुछ भर्तियां आंगनवाड़ी की भी होंगी, कुछ भर्तियां मेडिकल डिपार्टमेंट्स की भी होंगी और कुछ भर्तियां अभियांत्रिकी विभागों की भी होगी। आई बात समझ में? मतलब कि अलग-अलग विभागों से अलग-अलग भर्तियां होंगी, लेकिन टारगेट एक लाख भर्तियों का है। एक लाख भर्ती जब हो जाएंगी उसके बाद नेक्स्ट टारगेट रहेगा पेंडिंग तीन लाख भर्तियों के ऊपर फोकस करने का। इस बात के ऊपर budget के अंदर काफ़ी ज़्यादा जोर दिया गया है। ठीक है, इसके अलावा अन्य भी पॉइंट्स हैं, मतलब मेन तो मैं वैकेंसी से रिलेटेड डिस्कस कर रहा हूँ, लेकिन अन्य पॉइंट्स हैं जैसे कि जो शहीद है उनके घरों की जो रजिस्ट्रेशन है यानी कि जो रजिस्ट्री है वो मुफ्त में करवाने का यहाँ पे वादा किया गया है। ठीक है, आंगनवाड़ी केंद्रों के अंदर जो दुग्ध सेवा है यानी कि जो मिल्क सर्विसेज है उस, उसमें इम्प्रूवमेंट करने को लेकर के कहा गया है। जो पोषाहार मिलता है सरकारी स्कूलों के अंदर विद्यार्थियों को, उसमें इम्प्रूवमेंट को लेकर के कहा गया है। और इसके अलावा जो तकनीकी शिक्षा है, शिक्षा का तकनीकी वर्जन यहाँ पे बताया गया है कि तकनीकी वर्जन की ओर शिक्षा को लेकर के जाया जाना चाहिए budget के अंदर मेनली। अब ये है, अब कई विद्यार्थियों ने मेरे से सवाल पूछे कि सर जैसे budget में जो भर्तियों की बात कर रहे हैं, क्या वो ओनली राजस्थान वाले लोगों के लिए हैं या फिर उसे बाहर के लोग भी दे सकते हैं? तो वो मैं आपको डाउट क्लियर कर देता हूं। देखो भाई, जो बंदा स्टेट के अंदर है, ध्यान से समझना इस बात को, जो बंदा स्टेट के अंदर है वो उसकी कैटेगरी के हिसाब से होगा। जैसे मान लो जनरल है तो जनरल में काउंट होगा, ओबीसी है तो ओबीसी में काउंट होगा, एससी है तो एससी में काउंट होगा। लेकिन जो बंदा ओ एस है यानी कि अदर स्टेट का है वो हमेशा जनरल में ही काउंट होगा। चाहे आप मान लो फॉर एग्जांपल आप हरियाणा से हो, आप यूपी से हो, आप पंजाब से हो, आप भर्ती दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। राजस्थान गवर्नमेंट की आप vacancies दे सकते हो, पेपर दे सकते हो, लेकिन आप जो काउंट होगे वो जनरल के अंदर ही काउंट होगे, उसमें आपको कोई भी आरक्षण, कोई भी आपको रिजर्वेशन नहीं मिलने वाला है। आई बात समझ में? मतलब जितनी जनरल की कट ऑफ जाएगी उतनी कट ऑफ आपको क्लियर करनी पड़ेगी एग्जाम में पास होने के लिए। लेकिन हाँ, अगर आप स्टेट में रहते हैं, राजस्थान के ही बाशिंदे हैं, तो आप लोग अकॉर्डिंग टू your category, यानी कि अगर आप जनरल हो, ओबीसी हो, एससी हो, जो भी आपका कैटेगरी है उसके हिसाब से आपको रिजर्वेशन मिल जाएगा। इस बात का ध्यान रखना। सीईटी की भी काफ़ी विद्यार्थियों ने पूछा था कि सर सीईटी कब होगा। जैसे मैंने आपको कहा था ना कि इस वीडियो में आपके बहुत सारे डाउट क्लियर करूंगा। सीईटी दोस्तों 2023 में तो हुआ ही था, लेकिन राजस्थान के अंदर सीईटी हर साल आयोजित करवाया जा रहा है और अब जो सीईटी है वो आपका 2024 में होगा, और लेकिन कब तक होगा तो वो मैं आपको बता दूं, सितंबर तक की संभावना यहाँ पे बताई गई है। 2024 का सीईटी जो है वो सितंबर तक होने वाला है। सीईटी आपके लिए बहुत ही मुख्य एग्जाम है, अगर आपको किसी भी वैकेंसीज में बैठना है तो एक तरह से आप कह सकते हो एंट्री गेट है। आई बात समझ में? तो सीईटी पे फोकस रखो, थोड़ा ही टाइम रहा है, सीईटी का एग्जाम क्वालिफाई करोगे उसके बाद काफ़ी भर्तियों के आपके लिए दरवाजे खुल जाते हैं। और जैसा वादा किया गया है, अगर साल में एक लाख भर्ती पूरी होती है, क्योंकि अब जुलाई आ गया लेकिन दिसंबर तक साल में एक लाख भर्ती पूरी अगर होती है तो युवाओं को ये विश्वास हो जाएगा कि हाँ, हमारे लिए कुछ हित का काम हुआ है इस budget के अंदर। और अगर एक लाख भर्ती पूरी होती है तो समझो कि अब आपके लिए बहुत सारे रोजगार के अवसर रहेंगे। और अगर हमने बात करें बेरोजगारी दर की तो वो भी कुछ हद तक कम होगी। अच्छा, बेरोजगारी से एक पॉइंट और है कि आप लोग मुझे कमेंट में ये बताना किस किस का बेरोजगारी भत्ता आ चुका है, क्योंकि काफ़ी विद्यार्थियों का बेरोजगारी भत्ता पेंडिंग था जो कि सेकंड लोट के अंदर निकलने वाला था, तो वो सेकंड लोट अभी तक निकल चुका है, लेकिन अभी भी किसका पेंडिंग है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। और दोस्तों ये मैंने आपको budget का ब्रीफली एनालिसिस दे दिया है कि ये ये मेन इसमें फोकस रहने वाला है। फोकस इसका मेनली चार लाख भर्तियों पे और दिसंबर तक एक लाख भर्तियों में और सीईटी के ऊपर रहने वाला है, ठीक है, और तकनीकी शिक्षा में सुधार के ऊपर इसका फोकस रहने वाला है। बाकी तो अन्य काफ़ी पॉइंट्स है, मतलब जैसे कि मान लो कि जो कर्मचारी हैं उनकी ग्रेजुएटी पाँच लाख रुपए तक बढ़ चुकी है, ये मतलब काफ़ी पॉइंट्स है। एक बार आपको budget जरूर एनालिसिस करना चाहिए, चाहे कोई भी budget जब पास होता है ना किसी भी स्टेट का, तो आपको budget analysis जरूर करना चाहिए। जीके बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, budget के अंदर बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। एग्जाम के अंदर budget से आपको ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे घूमते फिरते नजर आ जाएंगे जो कि budget से रिलेटेड होंगे। जिसने budget को अच्छे से एनालाइज किया है वो एग्जाम के अंदर दस से बारह क्वेश्चन आराम से अटेंड कर सकता है। तो इसलिए जो ये छोटी छोटी बातें होती है ना, इनको नज़रअंदाज मत किया करो। बाद में आप कहते हो ना कि पेपर छूट गया सर, इस ये तो आया ही नहीं था, ये आउट ऑफ सिलेबस है, वो आउट ऑफ सिलेबस नहीं होता, वो इन्हीं चीज़ों में से होता है, जैसे budget हो गया, करंट अफेयर्स हो गया, जीएस हो गया, जीके हो गया, इन्हीं के अंदर से होता है। तो दोस्तों ये था budget का ब्रीफ एनालिसिस। अगर आपको फिर भी कुछ डाउट या कुछ पूछना है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बेझिझक कमेंट कर सकते हो या व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज कर सकते हो। मैसेज के लिए आपको हमारे ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दोस्तों आपको budget analysis कैसा लगा और आपको क्या लगता है एक लाख टारगेट पूरा कर पाएगी गवर्नमेंट या नहीं कर पाएगी, वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर देना। और जो लोग गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हमारे चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट, आप लोग वहां से वीडियोस देख सकते हो। बाकी दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, और शेयर जरूर कर देना वीडियो को ताकि सभी लोगों को budget का एनालिसिस पता लग जाए। क्योंकि देखो यार, मैंने कोई क्रिटिकल वे से नहीं समझाया, बिल्कुल सिंपल और साधारण भाषा में समझाया है, तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लव you all.